मोहनीश की गुड़गांव में नई नई नौकरी लगी थी। शहर में अपना कोई सगा संबंधी नहीं था, इसलिए वो कुछ दिन के लिए कंपनी की तरफ से गेस्ट हाउस में रुक गया, जब तक कि कोई फ्लैट किराए पर न मिल जाए। सात दिन बाद उसकी ऑफिस में ज्वाइनिंग थी। रहने की समस्या भी बहुत बड़ी थी, इसलिए उसने ब्रोकर का सहारा लिया जिससे जल्दी से जल्दी उसे मकान मिल जाए तो वह भी निश्चित होकर नौकरी में मन लगा पाए। आखिर उसकी मेहनत रंग लाई। चार दिन बाद ब्रोकर ने फ्लैट दिखाने के लिए फ़ोन किया। मोनिश ब्रोकर के साथ फ्लैट देखने गया। दो बेडरूम का फ्लैट था। लोकेशन भी सही लगी। बातों ही बातों में पता चला कि ब्रोकर भी उसी के शहर का था, तो एक अच्छी बॉन्डिंग हो गई। कहते हैं ना, जब अनजान शहर में कोई अपने शहर का मिल जाए तो बड़ा अपना अपना सा लगता है। ऐसा ही मोनीश को ब्रोकर के साथ मिलकर लगा। ब्रोकर विजय तीन साल पहले ही यहाँ आया था। प्रॉपर्टी बिजनेस में उसने कम समय में अच्छी कमाई कर ली थी। अगले दिन मोनीश ने उसे कुछ एडवांस दे दिया और कुछ सामान फ्लैट पर रख दिया और बाकी सामान लेने अपने घर चला गया। मोनीश की माँ ने आकर सामान सही से लगवा दिया और फिर घर वापस लौट गईं। मोनीश ने भी ड्यूटी ज्वाइन कर ली। ऑफिस में सभी सहकर्मी काफ़ी अच्छे स्वभाव के थे। उनके साथ काम कर मोनीश भी खुश था। उसके ऑफिस की स्नेहा उसे पसंद करने लगी थी। मोनीश भी एक दोस्त के नाते उसे पसंद करता था। कभी कभी वो घर आकर मोनीश के लिए खाना भी बना दिया करती थी। सुबह मोनीश को जल्दी रहती तो वह नाश्ता भी नहीं करता और ऑफिस पहुंच जाता। एक दिन स्नेहा ने उसे कैंटीन में ब्रेकफास्ट करते देखा, तब से वो रोज़ ब्रेकफास्ट और ज़्यादा लंच ले आती। ऑफिस में सब स्नेहा का नाम लेकर उसे चिढ़ाते तो वो झेंप जाता और कहता, ऐसा कुछ नहीं है। मोनीश से उसके बॉस भी खुश थे। उसने सेल्स कंपनी को काफ़ी लाभ पहुंचाया था। इधर दो दिनों में गर्म ठंडे के कारण उसे जुकाम बुखार आ गया, जिसके कारण उसने ऑफिस से छुट्टी ले ली। उस दिन दवा खाकर वह दिन में बेसुध सो गया। जब नींद खुली तो रात के नौ बज गए थे। भूख लग रही थी। किचन में जाकर देखा तो स्नेहा ने उसके लिए पराठे और सूखी सब्जी बनाकर रखे थे। स्नेहा के पास चाबी थी, वह हाल खबर लेने आई थी। मोनिश को बेसुध सोता देख तो खाना बनाकर चली गई थी। बुखार उतरा तो मोहनीश ने जल्दी जल्दी एक पराठा और सब्जी खाई। उसे अब नींद नहीं आ रही थी तो उसने ऑफिस का कुछ काम निपटाने को सोचा। वह लैपटॉप लेकर बैठ गया। काम करते करते करीब रात के एक बज गए। उसे जोरों की चाय की तलब लगने लगी। तब उसने सोचा, चलो एक कप चाय ही पी लूँ। वह उठा। अचानक उसकी नज़र सामने वाली खिड़की पर पड़ी।
खिड़की खुली थी, वहाँ एक सुंदर सी लड़की खड़ी बाहर आसमान को निहार रही थी। मोनिस मंत्रमुग्ध सा हो गया, वहीं खड़ा होकर उसे देखने लगा। वो भूल गया कि वह चाय बनाने के लिए उठा है। लड़की की नज़र उसकी तरफ गई, नज़रें मिली, उसने शर्माकर अपनी खिड़की बंद कर दी। मोनीश ने कभी इतनी सुंदर लड़की नहीं देखी थी। वह टकटकी लगाकर लगातार बंद खिड़की की ओर निहार रहा था। थोड़ी देर बाद एक बार फिर से खिड़की खुली। लड़की ने बाहर झांका, शायद उसे यकीन था कि मोनीश खिड़की की ओर ज़रूर देख रहा होगा, और ऐसा ही हुआ। उसने मोनीश को खिड़की की ओर देखता हुआ देखा तो हौले से मुस्कुराकर फिर से खिड़की बंद कर दी। उसकी मुस्कुराहट में एक कशिश थी। मोनीश चाय भूल चुका था। खिड़की खुला छोड़कर वह बिस्तर पर लेट गया और उस अनजान लड़की के बारे में सोचता रहा। उस समय उसके जहन में एक गाना याद आ गया और वह गुनगुनाने लगा। एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता गुलाब, जैसे शायर का ख्वाब, जैसे उजली किरण, जैसे वन में हिरण। पता नहीं कब उसकी आंख लग गई। अलार्म की करकच आवाज़ सुन वह नींद से जागा। आज तबीयत ठीक थी, लेकिन थोड़ा सर भारी था। उसने अपनी काम वाली से अदरक वाली चाय बनवाई, क्योंकि आज भी उसने छुट्टी ले रखी थी, और चाय लेकर अपने बेडरूम की खिड़की के सामने वाली खिड़की को निहारने लगा। खिड़की बंद ही रही। दिन में कई बार उसने उस खिड़की की ओर निहारा, लेकिन खिड़की बंद ही मिली। वह उस लड़की का सुंदर मुखड़ा भूल ही नहीं पा रहा था। शाम को सभी दोस्त स्नेहा के साथ उसका हालचाल लेने घर पर आए थे। थोड़ी देर बात करने के बाद उन सबने बाहर खाने का प्रोग्राम बना लिया। सब एक बड़े रेस्टोरेंट में गए, जिसमें बार भी था, डांसर डांस कर रही थीं। तभी मोनीश की नज़र सुंदर लड़की पर गई। चेहरा पहचाना सा लग रहा था। गौर से देखा तो ये तो वही लड़की थी जो उसके सामने वाले फ्लैट में रहती थी। क्या ये यहाँ बार डांसर है? मोनीश मन ही मन बुदबुदाया। रात ज़्यादा हो गई थी, स्नेहा पहले ही डिनर के बाद घर जा चुकी थी, इसलिए अब दोस्तों को घर जाने की जल्दी नहीं थी। शेखर बियर लेकर उस लड़की के पास पहुंच गया। लड़की असहज लगने लगी। मोनीश ने देखा शायद शेखर कोई बदतमीजी न कर दे, इसलिए वह शेखर को सहारा देकर ले आया और कुर्सी पर बिठा दिया। काफ़ी देर बाद मस्ती करने के बाद सभी अपने अपने घर वापस लौटने को निकल गए।
बार के बंद होने का समय हो गया था। वह लड़की भी ड्रेस चेंज करके बाहर आ गई। मोहनीश सबके जाने के बाद अपनी कार में बैठा उस लड़की का इंतज़ार कर रहा था। तभी उसने उसे आते देखा। हिम्मत जुटाते उसने कार से उतरकर शालीनता से पूछा, एक्सक्यूज मी, क्या मैं आपको घर छोड़ दूँ? लड़की ने कहा, नहीं, मैं चली जाऊँगी। अरे मैं उधर ही तो जा रहा हूँ, आइए आपको घर छोड़ दूँगा। कहाँ रात को सड़क पर साधन का इंतज़ार करेंगी। अंत में वह तैयार हो गई। उसने काले रंग का गाउन पहना हुआ था। उसका सफ़ेद जिस्म संगमरमर की मूरत की तरह तरासा हुआ था। सुंदरता में देवलोक की अप्सरा को भी जैसे पछाड़ दे। वह आकर कार में पिछली सीट पर बैठ गई। मोहनीश ने मजाक में कहा, सॉरी, आपका नाम क्या है? जी कविता, उस लड़की ने कहा। कविता जी, आप अगर आगे मेरी सीट के बगल में बैठेंगी तो मुझे ड्राइवर वाली फीलिंग कम आएगी। कविता हंस पड़ी। उसने कहा, बड़े दिलचस्प हैं। कहते हुए कविता बगल की सीट पर आ बैठी। मोहनीश को लगा आज की रात न ख़त्म हो, न ये सफ़र ख़त्म हो। उस समय एफएम में पुराने गाने आ रहे थे जो मोहनीश के लिए सटीक था। तुम भी चलो हम भी चलें, चलती रहे ज़िंदगी। मोहनीश कनखियों से कविता की ओर निहार लेता, वह शांत बैठी थी। आखिर फिर से मोहनीश बोल उठा, आपने मेरा नाम नहीं पूछा। मैं अभी छः महीने पहले ही यहाँ आया हूँ। आपका नाम क्या है? सॉरी, मैं पूछना भूल गई थी। मोहनीश, मोहनीश है मेरा नाम। आप यहीं बार में डांसर हैं? मोहनीश ने कहा। जी, कविता ने संक्षिप्त में जवाब दिया। आप बहुत सुंदर हैं कविता जी, शायर की शायरी, कवि की कविता हैं आप। पता नहीं क्या क्या बड़बड़ा गया मोहनीश। घर आ गया, कविता ने कहा। हाँ हाँ, हकलाकर मोहनीश बोला, बस इतना ही साथ था। खुद में बड़बड़ाया। उसकी बड़बड़ाहट कविता ने सुन ली। वह मुस्कुराने लगी। वैसे मैं अकेली ही रहती हूँ, कभी ज़रूरत होगी तो आपको याद कर लूँगी। ये सुन मोहनीश को तो जैसे जन्नत मिल गई। उसका बुझा चेहरा खुशी से खिल गया। अगले दिन ऑफिस जाना था। स्नेहा ने उसे देखा तो खुश हो गई। आ गए मोहनीश? उसने उसके लिए फूलों का गुलदस्ता बनवाया था, उसे दिया। मोहनीश ने स्नेहा से गुलदस्ता लिया और दोस्तों से बात कर अपने केबिन में चला गया। उसे स्नेहा का इस तरह से अपने आसपास मंडराना अच्छा नहीं लग रहा था। उसे तो हूर की परी पाने की ख्वाहिश थी। उसे अब हमेशा कविता का ही नशा रहता।
स्नेहा से वह कटने लगा। उसने एक खाना बनाने वाली भी रख ली, जिससे स्नेहा का उसके लिए टिफ़िन लाना, खाना बनाना बंद हो जाए। शाम को आते ही खिड़की खोलकर बैठ जाता ताकि रात को अपने चाँद का दीदार कर सके। कई कई रात दोनों खिड़की से एक दूसरे को देखते और अगले दिन मोहनीश की नींद पूरी नहीं होती। वह ऑफिस में ऊँघता रहता। एक दो दिन से कविता उसे खिड़की पर नहीं दिखी तो उसने कविता के घर जाने का फैसला किया। वह दस बजे उसके घर गया। दरवाज़ा खुला था। वह कविता कविता पुकारता अंदर कमरे में दाखिल हो गया। उसके घर की दीवारों पर अजीब अजीब सी पेंटिंग लगी थी। घर पुराने ढंग से सजाया हुआ था। वह आगे बढ़ता कविता के बेडरूम की ओर बढ़ा। कविता बिस्तर पर लेटी थी। उसने एक झीनी सी नाइटी पहनी थी। मोनीश उसे कुछ देर तक देखता रह गया। उसे देखता देख कविता ने पूछा, आप कैसे? जी जी, हकलाकर मोहनीश ने कहा, जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो। उसने कहा, दो दिन से आप खिड़की पर दिखी नहीं, इसलिए आपका हाल खबर लेने आपके घर चला आया। आप ठीक तो हैं? जी, थोड़ी कमज़ोरी लग रही थी और सर भी फटा जा रहा था। ओह, अभी तो मेडिकल स्टोर भी बंद हो गया होगा। अगर आपको दिक्कत ना हो तो मैं आपका सर दबा दूँ? कविता ने हाँ में सर हिला दिया। वह कविता के सिराने बैठ गया। वह हौले हौले उसके सर को दबाने लगा। धीरे धीरे उसके गेसुओं से खेलने लगा। कविता को भी बहुत अच्छा लग रहा था। उसने कहा, अगर आप बुरा ना माने तो क्या आप मेरे बालों में तेल लगा देंगे? वहाँ खिड़की पर रखा है। जी कहता हुआ मोनीश यंत्रवत उठा और तेल की शीशी खोल उसके सर पर तेल रखने लगा। उस तेल की भीनी भीनी खुशबू मोहनीश को मदमस्त बना रही थी। थोड़ी देर बाद कविता ने कहा, मोनीश जी बत्ती बुझा दीजिए, आँखों में ये रोशनी चुभ रही है। मोनीश ने बत्ती बंद कर दी। अचानक कविता ने मोहनीश को अपनी बाहों में जकड़ लिया और चूमने लगी। मोहनीश एक बार समझ नहीं पाया कि शांत दिखने वाली लड़की अचानक इतनी जंगली तरह से उसे कैसे चूम रही है। लेकिन मोनीश भी बेकाबू था उसके हुस्न का। वह भी वासना की आंधी में बहने लगा। फिर दोनों निढाल होकर सो गए। अचानक सुबह चार बजे मोहनीश की नींद खुली। वह धीरे से उठा। उसने देखा कविता सोई थी। उसके चेहरे पर मासूमियत गायब थी। उसने उसके सर को चूमा और अपने कपड़े सही किए और दरवाज़ा खोल अपने फ्लैट में चला गया। अब तो रोज़ रात को कविता मोहनीश के फ्लैट में आ जाती। दोनों ही अपनी शारीरिक भूख मिटाते।
मोहनीश पिछले पंद्रह दिनों में बहुत कमज़ोर लगने लगा था। उसकी आंखों के नीचे काले धब्बे दिखने लगे थे। काम करता तो थक जाता। बॉस भी उसकी परफॉर्मेंस से खुश नहीं थे। एक दो बार उसे डांट भी लगी। स्नेहा उसे देखकर परेशान हो गई। उसने पूछा तो मोनीश ने बताया कि रात को नींद नहीं आती, इसलिए थकावट और आंखों के नीचे काले गड्ढे बन गए हैं। सभी दोस्तों के बीच चर्चा का विषय बन गया था मोनीश। सबने अपनी अपनी राय दी। किसी ने कहा डॉक्टर को दिखा लो, तो कोई कहने लगा थोड़े दिन रेस्ट कर लो। स्नेहा ने मोनीश की माँ को फ़ोन किया, आंटी पता नहीं मोनीश को क्या हो गया है, दिन दिन प्रतिदिन कमज़ोर होता जा रहा है। मोनीश की माँ खबर पाकर दौड़ी चली आई। माँ ने मोनीश को देखा तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, क्या हाल बना लिया बेटे तूने। मोनीश कुछ बोला नहीं, कमरे में बैठा खिड़की की ओर एकटक निहार रहा था। उसकी माँ ने कहा, उधर खिड़की पर किसे निहार रहा है? माँ एक बात बताऊं, मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूँ और उससे शादी करना चाहता हूँ। कौन है वो लड़की? उसके मम्मी पापा कहाँ रहते हैं? क्या करती है वो? सवालों की झड़ी लगा दी मोनीश की माँ ने। वो सामने वाले घर में रहती है, वह अनाथ है, बार में डांसर है। अच्छा। उसका बायोडाटा सुन माँ को अच्छा तो नहीं लगा, लेकिन उन्होंने कहा मैं उससे पहले मिलूंगी फिर फैसला करूंगी। ठीक है। मोनीश खुश हो गया। दस बजने वाले थे, शायद वो घर आ गई होगी। यही सोच मोनीश उसके घर जाने के लिए कपड़े बदलने लगा। मोनीश की माँ ने देखा मोनीश की पीठ पर नाखूनों के निशान, उसके सीने में नाखूनों से खरोंचा हुआ था। ये सामान्य ना, नाखूनों के निशान नहीं थे। गर्दन के पास भी चोट के निशान थे। वह घबरा गई। मोनीश कविता के घर चला गया। कविता तैयार होकर मोनीश की माँ से मिलने आई। जिस कविता को देख मोनीश मर मिटाता, वही मोनीश की माँ को अजीब लगी। खैर मोनीश की माँ ने अच्छे से बात की, वो चली गई। अगले दिन मोनीश के ऑफिस जाने के बाद मोनीश की माँ कविता के घर कविता से मिलने गई। बाहर ताला लगा था, वह लौट आई। फिर उन्होंने कुछ देर स्नेहा से फ़ोन पर मोनीश और कविता के बारे में बात की। शाम हुई तो समय बिताने के लिए पार्क में चली गईं। महिलाएं अपने बच्चों को लेकर पार्क में आई थीं। मोनीश की मां को देख उन्होंने पूछा, आंटी आप नहीं हैं क्या? उन्होंने कहा, मेरा बेटा यहाँ एक सौ सोलह नंबर फ्लैट में रहता है। वे सब एक साथ चौंकी, आपस में काना फूसी करने लगीं। मोनीश की माँ चौकन्नी हो गईं। क्या हुआ बेटा, तुम सभी क्यों चौंक गईं? कुछ नहीं आंटी, उन्होंने एक स्वर में कहा। मोनीश की माँ ने उनसे पूछा, सामने के फ्लैट में कोई कविता रहती है क्या? उन सभी के चेहरे पर हवाई उड़ने लगी। वे बेंच से उठकर अपने बच्चों को पुकारने लगीं, जो उस समय खेलने में व्यस्त थे।
मोहनीश की माँ को उन सबका व्यवहार खटका, फिर वो उठकर वॉचमैन के पास चली गईं। उन्होंने फ्लैट नंबर 104 में रहने वाली कविता के बारे में पूछा। वॉचमैन ने जो बताया उसे सुन वो बेहोश होते होते बची। मोहनीश जब ऑफिस से लौटा तो माँ ने एक ही रट लगाई, अब तू यहाँ नहीं रहेगा, कुछ दिन की छुट्टी लेकर घर चल। पर माँ क्या हुआ? कुछ नहीं, बस तू घर चल। मोहनीश कुछ कहता उससे पहले कविता उनके घर आ गई। अजीब नज़रों से मोहनीश की माँ को देखा। उसकी माँ डर गई। उसने मोहनीश से कहा, प्लीज़ मेरे घर की एक लाइट फ्यूज हो गई है, दूसरी बदल दो ना। मोहनीश चला गया। उसकी माँ थर-थर कांप रही थी। रात के एक बजे मोहनीश लौटा। अगले दिन मोहनीश के जाने के बाद मोहनीश की माँ ने स्नेहा को फ़ोन कर घर बुला लिया और वॉचमैन ने एक तांत्रिक का पता दिया था। उसके पास दोनों गईं। तांत्रिक ने बताया, तुम्हारा लड़का चुड़ैल के चुंगल में फंस गया है। उस फ्लैट में कविता नाम की लड़की रहती थी, जिसे उसके प्रेमी ने धोखा दिया था और इसी कारण उसने फांसी लगा ली थी। वह अधूरी वासना से पीड़ित थी। जवान मर्दों को वह अपनी खूबसूरती से बस में करती है और उनका खून पीकर अपनी ताकत बढ़ाती है। अब तुम्हारा लड़का सिर्फ दस दिन का ही मेहमान है। बाबा कुछ तो करिए, मेरा इकलौता लड़का है। मोहनीश की माँ गिड़गिड़ाने लगी। वॉचमैन के पास उस घर की चाबी होगी, क्योंकि पुलिस केस खत्म हो चुका है। कोई भी ब्रोकर उसे किसी भी अनजान व्यक्ति को किराए पर दे सकता है। आप उससे चाबी लो और उसके घर में जाकर मेरे इस भस्म से सारे कमरे में लाइन खींच दो। पर बाबा वो कमरे में होगी, स्नेहा बोली। ऐसी आत्माएं अंधेरे में रहना पसंद करती हैं, दिन में सूरज की रोशनी उन्हें जलाती है। तुम जाकर खिड़की पर्दे सब खोल देना, लहसुन की कलियां पूरे घर में बिखेर देना। वो अगर प्रवेश करने की कोशिश करेगी तो नहीं कर पाएगी, जल जाएगी। और माताजी ये ताबीज अपने बेटे के गले में बांध देना और भस्म की एक लकीर अपने घर के दरवाजे पर भी खींच देना। मोहनीश की माँ और स्नेहा ने ऐसा ही किया। मोहनीश जब शाम को आया तो माँ ने ताबीज उसके गले में पहना दिया और कसम दी कि तू किसी भी कीमत पर इस ताबीज को नहीं उतारेगा, क्योंकि वो जानती थी कि किसी भी तरह का नाटक फैलाकर वह मोहनीश के पास आने की कोशिश करेगी। हुआ भी यही। कविता दरवाजे के बाहर आकर रोने लगी। मोहनीश चलो ना प्लीज़, बाहर घूम कर आते हैं। मोहनीश कुछ कहता उससे पहले मोहनीश की माँ ने उससे कहा, अंदर आ जाओ बेटी। अंदर पैर रखते ही उसे जलन होने लगी। वो समझ गई कि ये सब मोहनीश की माँ ने किया है। वह असली रूप में आ गई, अत्यंत बदसूरत घिनौनी दिख रही थी। मोहनीश डर गया, कौन हो तुम? कविता कहाँ गई? हाँ हाँ मैं ही हूँ कविता। बड़ा मज़ा आता है तेरा खून पीने में, आजा मेरी प्यास बुझा देना। फिर रोने लगी। तब तक मोहनीश की माँ ने सारा बचा भस्म उसके ऊपर उड़ेल दिया। वह धू धू कर जलने लगी। अंत में धुएं के रूप में परिवर्तित हो गई। इस तरह मोहनीश को उसकी माँ ने और स्नेहा ने मौत के मुंह से बचा लिया।
मोनीश की माँ के कहने पर मोनीश ने दूसरा फ्लैट ले लिया, जहाँ कुछ दिन बाद उसने स्नेहा से शादी कर ली। उसने तौबा कर ली, जो सुंदर दिखता है ज़रूरी नहीं वो सुंदर हो। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की story कमेंट में ज़रूर बताना। धन्यवाद।